Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद आए। पचास साल का वो शख्स जिसने बॉक्स ऑफिस पर अकेले कमाए हैं बयालीस सौ करोड़, इनके आगे नहीं टिका कोई बॉलीवुड डायरेक्टर। अब तक आपने कई ब्लॉकबस्टर एक्टर्स के बारे में सुना होगा, जो कि इंडस्ट्री में ऐसे कई मेल और फीमेल एक्टर्स हैं जिनकी फिल्में हमेशा ही ब्लॉकबस्टर होती हैं, लेकिन स्टार्स जितने डायरेक्टर और प्रोड्यूसर लोकप्रियता हासिल नहीं कर पाते हैं, जो पूरी फिल्म का सूत्रधार होता है। लेकिन लोग पर्दे पर दिखने वाले को ही ज़्यादा तवज्जो देते हैं। बहरहाल हम आपको इसमें हम आपको भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बेहतरीन निर्देशक के बारे में बताते हैं, जिसकी अपने करियर में शायद ही कोई फिल्म फ्लॉप गई हो। उन्होंने भारतीय सिनेमा का सबसे सक्सेसफुल डायरेक्टर और प्रोड्यूसर कहना भी गलत नहीं होगा। फिल्म अभिनेता अपनी एक्टिंग के जरिए पैसा कमाता है, फिर चाहे वो फ्लॉप हो या हिट, उसने अपनी फीस पहले ही हासिल हो जाती है। लेकिन वहीं दूसरी ओर निर्माता फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के जरिए मुनाफा कमाता है। लेकिन ये ये भी सच है कि स्टार्स हमेशा ही मेकर्स से ज़्यादा पैसे कमाते हैं, क्योंकि वे एक साथ कई प्रोजेक्ट्स में बिजी हो सकते हैं। लेकिन वहीं निर्माता एक प्रोजेक्ट पर फोकस करता है और एक्टर से कम मुनाफा करता है। तस्वीर में दिख रहे जिस डायरेक्टर निर्देशक के बारे में हम बात कर रहे हैं, उनके साथ ऐसा नहीं है। एक भारतीय फिल्म निर्माता ऐसा है जो अपने एक प्रोजेक्ट के बलबूते ही करोड़ों छापता है और कमाई के मामले में वो हीरो को भी पछाड़ देते हैं। साथ ही उनकी फिल्म अगर कोई स्टार साइन भी करता है तो किसी दूसरे निर्देशक के साथ काम करना बहुत मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है, क्योंकि वो अपने क्योंकि वो अपने प्रोजेक्ट को इतनी शिद्दत से बनाते हैं कि भविष्य का उसका ब्लॉकबस्टर होना पूरी तरीके से संभव है। और निर्देशक ने बॉक्स ऑफिस पर 4000 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई भी की है, जो किसी भी अन्य भारतीय निर्देशक से अधिक है। वो कोई और नहीं बल्कि एस एस राजामौली ही हैं। जी हाँ, बाहुबली निर्देशक ही भारत के सबसे सफल फिल्म निर्माता हैं। वे सबसे बड़े भारतीय फिल्म निर्देशक हैं। उनकी योग्यता और सफलता दर को देखते हुए किसी को आश्चर्य होना भी नहीं चाहिए। फिल्म निर्माता की प्रतिष्ठित बाहुबली सीरीज ग्लोबल स्तर पर हिट रही और फिर उन्होंने rrr के जरिए ऐसा कमाल किया कि पूछो ही मत। ये फिल्म रिलीज के साथ ही 500 दिन बाद भी जापान में देखी जा रही है। राजामौली निर्देशित ईगा और मगाधीरा के जरिए तेलुगु सिनेमा में रिकॉर्ड तोड़ने वाली कई फिल्मों के लिए जाने जाते हैं। इन सालों में राजामौली ने 12 फीचर फिल्मों का निर्देशन किया है, जिनका टोटल बॉक्स ऑफिस कमाई की बात की जाए तो चार हज़ार दो सौ इक्यावन करोड़ रुपए है। इसमें अकेले दो बाहुबली फिल्मों के 2400 करोड़ रुपए शामिल हैं। उनकी अन्य बड़ी हिट फिल्मों में rrr तेरह सौ आठ करोड़ रुपए, मगधीरा डेढ़ सौ करोड़ रुपए और ईगा 125 करोड़ रुपए शामिल हैं। आज के दौर के मौजूदा बॉलीवुड स्टार भी राजामौली के इस रिकॉर्ड के करीब नहीं है, तो प्रोड्यूसर तो बहुत दूर की बात है। भारत के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले फिल्म निर्माताओं की सूची में अगला नाम रोहित शेट्टी का है, जिनकी पंद्रह फिल्मों ने सामूहिक रूप से दो हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए की कमाई की है। उनके बाद दंगल फेम फेम नितेश तिवारी, जिन्होंने आमिर की फ़िल्म के ज़रिए 2400 करोड़ रुपए कमाए थे। फिर राजकुमारी हिरानी ने अपनी छह फ़िल्मों से 2377 करोड़ रुपए का मुनाफा किया है। वहीं संजय लीला भंसाली ने 10 फ़िल्मों से सोलह करोड़ रुपए कमाए थे। ये सभी बड़े निर्देशक एस एस राजामौली से काफ़ी पीछे हैं। प्रशांत नील, एटली और लोकेश कनगराज जैसे दक्षिण फ़िल्म निर्माता भी इस सूची में हैं, लेकिन वे भी राजामौली से बहुत पीछे हैं। एस एस राजामौली के लेटेस्ट वर्क फ्रंट को लेकर बात करें तो वे इन दिनों अपनी अपकमिंग फ़िल्म महेश बाबू के साथ बना रहे हैं, जिसे फ़िलहाल S S M B twenty nine कहा जा रहा है। यह फ़िल्म फ़िलहाल प्री प्रोजेक्शन में है, प्रोडक्शन में है। इसकी कहानी महाभारत से प्रेरित है और यह फ़िल्म एक हज़ार करोड़ रुपए की लागत से बनाई जा रही है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.